सभी सेविका बहनों का स्वागत है poshan tracker ऐप की एक नई वीडियो में। तो चलिए poshan tracker ऐप की एक नई अपडेट के बारे में आप लोगों को जानकारी देने जा रहे हैं, जो आप सभी सेविका बहनों को देखना और समझना काफ़ी ज़रूरी है। जैसा कि आप लोग poshan tracker ऐप को यूज़ करते हैं तो जो जो अपडेट आता है उसको आप लोग ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आप लोगों को अपडेट करने के बाद कुछ कामों में बदलाव देखने को मिलता है। तो चलिए इस अपडेट के आने के बाद आपको क्या-क्या बदलाव देखने को मिलेगा इसकी जानकारी इस वीडियो में आपको बताएंगे। सबसे पहले आप सभी सेविका बहन क्या करेंगी, यहाँ पे प्ले स्टोर में आके आपको poshan tracker लिख के सर्च कर लेना है। लिख के सर्च करने के बाद आपको इस प्रकार से अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप लोग यहाँ से सिंपली इसको अपडेट कर लीजिएगा, ठीक है। और ये जो अपडेट है आप लोगों को 16.2 का ये new update आया है। 16.2 में आप लोगों को चार ऐसे महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिलेंगे, जैसे कि हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। ये जो अपडेट है वो 25 अक्टूबर 2022 को आया है। चारों अपडेट को देखने के लिए आपको क्या करना है, इस एरो पे क्लिक कर देना है। एरो पे क्लिक करेंगे तो नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे वर्जन देखने को मिलेगा 16.2। अ, उसके बाद यहाँ पे आप ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आपको चार जो महत्वपूर्ण बदलाव किया गया है वो आपको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। फर्स्ट में आप लोगों को ये बताया जा रहा है कि new screen design for daily tracking, यानी कि पहला अपडेट जो आया है वो आपके poshan tracker ऐप में जो daily tracking पे आप लोग वर्क करते हैं उसमें एक न्यू स्क्रीन डिजाइन किया गया है। यानी कि अब जो पुराना वाला स्क्रीन daily tracking का दिखता है वैसा अब नहीं दिखेगा। अब आप लोगों को एक नए तरीके से दिखाया जाएगा जिसमें कि आप लोगों का काम और भी आसान हो जाएगा। वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये जो अपडेट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरी अपडेट की ओर। दूसरा अपडेट है fix the colour coding issue on beneficiary list, यानी कि आप लोगों के poshan tracker ऐप में जितने भी लाभार्थियों का लिस्ट है, चाहे वो गर्भवती महिला, धात्री महिला या जीरो से छः वर्ष के बच्चे, उन सभी लाभार्थियों का आगे जो कोडिंग का जो प्रॉब्लम चल रहा था, जैसे कि किसी किसी लाभार्थी में या किसी किसी बच्चे में जो कलर का ऑप्शन है वो नहीं देखने को मिलता था, तो उस प्रॉब्लम को अब ठीक कर दिया गया है। अब आपको ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलिए तीसरे अपडेट की ओर बढ़ते हैं। तीसरा अपडेट क्या है, यहाँ पे बता रहा है age limit has fix as minimum seventy years in case pregnant women, यानी कि ये जो तीसरा अपडेट है ये प्रेग्नेंट वुमेन के लिए है। जैसा कि प्रेग्नेंट वुमेन का जो न्यू रजिस्ट्रेशन का एज लिमिट रखा गया था वो 18 इयर्स रखा गया था, लेकिन अब यहाँ पे इसको घटा के 17 इयर्स कर दिया गया, यानी 17 साल की भी अगर प्रेग्नेंट वुमेन आपको मिल जाए तो उसका रजिस्ट्रेशन आप लोग poshan tracker ऐप में कर सकते हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं चौथे अपडेट की ओर। चौथा अपडेट क्या है, चौथा अपडेट है स्पेशल कैरेक्टर लाइक, इस प्रकार से जो स्पेशल कैरेक्टर होते हैं डॉट, कोमा, ब्रैकेट, ये सभी स्पेशल कैरेक्टर हैं, are allowed in the name field while adding और एडिटिंग ए बेनिफिशरी।
तो इस अपडेट का मतलब समझिए, नाम के आगे जो कभी-कभी क्या होता है कि आधार कार्ड में नाम के आगे आप लोगों को डॉट देखने को मिल जाता है। डॉट की वजह से आपका जो आधार वेरीफाई है वो आधार वेरीफाई नहीं हो पाता है। तो अब आप लोगों को यहाँ पे दिक्कत नहीं होगी। अगर किसी लाभार्थी के नाम के आगे डॉट या इस प्रकार से कोमा देखने को मिल जाता है तो उस कंडीशन में आप लोगों को क्या करना है, जिस प्रकार से आधार कार्ड में नाम होगा उसके आगे डॉट होगा या कोमा होगा तो उस डॉट या कोमा को लगा के आप लोग उसका आधार वेरीफाई कर सकते हैं। ये स्पेशल कैरेक्टर आप लोगों को रेयर केस में ही मिलते हैं, कब किसी किसी के नाम के आगे इस प्रकार से स्पेशल कैरेक्टर आधार कार्ड में देखने को मिल जाता है। तो चारों अपडेट आप सभी anganwadi सेविकाओं के लिए काफ़ी यूनिक और काफ़ी स्पेशल है, तो वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देखिएगा। अब हम लोग चलते हैं सीधे poshan tracker ऐप में और वहां पे आपको सभी की और भी डिटेल्स में जानकारी दे देते हैं ताकि आप लोग और अच्छे से समझ पाएँ। हम इसको बैक कर लेंगे और सबसे पहले poshan tracker ऐप को अपडेट कर लेंगे। इस प्रकार से ये poshan tracker ऐप अपडेट हो रहा है। अगर आप सभी anganbadi बहनों को हमारा ये वीडियो पसंद आया हो या आ रहा हो तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम और भी आप लोगों के लिए नई नई इन्फॉर्मेशन लेके आते रहें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन जरूर सिलेक्ट कर लीजिएगा। अपडेट हो चुका है, ये यहाँ पे अपडेट होके आ चुका है। अब इसको सिंपली हम लोग क्या करेंगे कि ओपन कर लेंगे। तो अपडेट करके ओपन करने के बाद सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, ये जो दैनिक खोज है यानी daily tracking का जो ऑप्शन है, इसमें ही आप लोगों को पहला अपडेट देखने को मिलेगा। और देखिए जैसे कि हमने अभी anganbadi केंद्र का स्टेटस यहाँ पे नहीं भरा है तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे anganbadi केंद्र का स्टेटस भर लेना है। यहाँ पे लिखा है खोले और क्लोज, यानी कि आपने anganbadi केंद्र को आज खोला है तो खोले वाले पे क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले हम anganbadi केंद्र को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे इसको ठीक है पे क्लिक कर देंगे तो हमारा आज का जो anganbadi केंद्र का स्टेटस है वो सेव हो चुका है। अब आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे जो daily tracking का ऑप्शन है, फिर से हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से आप लोगों को एक नया स्क्रीन दे दिया गया है, जिसमें कि अब आप लोग आसानी से काम कर पाएंगे। तो चलिए अब यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा ध्यान से समझना होगा कि बच्चों का attendance, मॉर्निंग स्नैक्स और एसीएम कैसे भरा जाएगा। तो यहाँ पे जो एरो का निशान आप लोग देख रहे हैं, इस एरो वाले पे क्लिक करेंगे तो नीचे बच्चों का attendance खुल के आ जाएगा। कितने बच्चों का आपने यहाँ पे ऐड किया है वो सभी बच्चे का नाम यहाँ पे दिखाने लगेगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको तीन बॉक्स दिखाई देंगे, पहला, दूसरा, तीसरा। पहले में आपको क्या करना है, यहाँ पे टच करेंगे तो उस बच्चे का attendance बन जाएगा।
दूसरे बॉक्स पे टच करेंगे तो मॉर्निंग स्नैक्स का एंट्री हो जाएगा और तीसरे पे टच करेंगे तो एच का एंट्री हो जाएगा। तो इस प्रकार से एक नया फीचर ऐड कर दिया गया है, एक ही कॉलम में दे दिया गया है बच्चे का attendance, मॉर्निंग स्नैक्स और एच पहले क्या था कि बच्चे का attendance भरने के लिए अलग कॉलम था, एच भरने के लिए अलग कॉलम दिया गया था और मॉर्निंग स्नैक्स भरने के लिए अलग कॉलम दिया गया था। तो उस फीचर को हटा के एक नया फीचर यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। ये फीचर काफ़ी इजी है, आप लोगों को आसानी से यहाँ पे जो बच्चों का attendance है वो भर सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम बच्चे का एक attendance भर के आपको दिखाते हैं। जैसे कि attendance वाले पे क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिएगा attendance यहाँ पे दिखा रहा है। टोटल इकतालीस बच्चा है, जिसमें कि इकतालीस बच्चे में से एक बच्चे का attendance यहाँ पे बन गया। ठीक है, दूसरे बॉक्स पे क्लिक करेंगे मॉर्निंग स्नैक्स वाले पे, तो यहाँ पे देख सकते हैं मॉर्निंग स्नैक्स वाले में भी यहाँ पे इकतालीस बच्चे में से एक बच्चे को मॉर्निंग स्नैक्स दे दिया गया। ठीक है, तीसरे पे क्लिक करेंगे तो तीसरे पे भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक बच्चे का एस भरा गया है और इकतालीस बच्चे हैं। फिर से यहाँ पे दूसरे कॉलम में भरते हैं तो यहाँ पे एक से बढ़ के यहाँ पे दो हो जाएगा। फिर से यहाँ पे भरते हैं तो यहाँ पे दो हो जाएगा, यहाँ पे भरते हैं तो दो हो जाएगा। तो जितने भी बच्चों का आप लोग attendance या एस जो भी भरेंगे वो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा कि किनका किनका attendance बन गया है, किनका मॉर्निंग स्नैक्स दे दिया गया है। ठीक है, इस प्रकार से जितने भी बच्चों को आप लोग attendance भरेंगे तो इस प्रकार से आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो ये फीचर बहुत ही बढ़िया है। उसके बाद नीचे आके आपको क्या करना है, यहाँ पे सबमिट कर देना है। सबमिट करेंगे तो बच्चे का attendance यहाँ पे बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे कि जो एक्टिविटी है, जैसे कि एक्टिविटी हम लोग भरते हैं व्यक्तिगत स्वच्छता, हाथों की साफ़ सफाई, तो यहाँ पे व्यक्तिगत स्वच्छता और हाथों की साफ़ सफाई के बदले पूर्व विद्यालयी शिक्षा का यहाँ पे ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्टिविटी दोनों को भरना है। व्यक्तिगत स्वच्छता वाले पे क्लिक करेंगे, एक एक्टिविटी यहाँ पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आ, स्कूल पूर्व शिक्षा वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो एक्टिविटी यहाँ पे आपका पूरा हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद चलिए जो दूसरा अपडेट था कि कलर कोडिंग के बारे में, जो लाभार्थियों का कलर कोडिंग की प्रॉब्लम चल रही थी, जैसे कि यहाँ पे गर्भवती महिला वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कलर कोडिंग की जो प्रॉब्लम चल रही थी वो प्रॉब्लम अब आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। सभी लाभार्थियों में कलर कोडिंग आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। जैसे खासकर बच्चों वाला जो कैटेगरी है, इसमें बच्चों वाले कैटेगरी में कलर कोडिंग में काफ़ी दिक्कत आती थी। बच्चों की कैटेगरी ओपन कर ली है। ओपन करने के बाद यहाँ पे सभी बच्चों में कलर कोडिंग दिखा रहा है और जहाँ पे भी आप लोगों को कलर कोडिंग नहीं दिखा रहा है तो इसका मतलब है कि ये बच्चा पाँच साल से ऊपर हो चुका है, इसलिए यहाँ पे कलर कोडिंग नहीं दिखा रहा है। बाकी पाँच साल के नीचे जितने भी बच्चे हैं उन सभी का यहाँ पे कलर कोडिंग आप लोगों को देखने को मिल जाएगा और पाँच साल के बच्चों का यहाँ पे कलर कोडिंग नहीं देखने को मिलेगा। देख सकते हैं जितने भी पाँच साल से ऊपर बच्चे हो गए हैं उनका यहाँ पे कलर कोडिंग नहीं देखने को मिलेगा।
बाकी सभी लाभार्थियों में आप, सभी बच्चों में आप लोग कलर कोडिंग की प्रॉब्लम जो थी वो ठीक हो चुकी है। ठीक है, उसके बाद चलिए तीसरे अपडेट की ओर चलते हैं। तीसरा अपडेट जो था वो प्रेग्नेंट वुमेन यानी कि गर्भवती महिलाओं का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नया पंजीकरण करेंगे और यहाँ पे जो एज की लिमिट थी उस एज की लिमिट को यहाँ पे घटा दिया गया है। सत्रह साल की भी अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन है उसका भी आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। ठीक है, तो इसको भी आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद चौथा जो ऑप्शन था, चौथा ऑप्शन में भी आप लोगों को न्यू रजिस्ट्रेशन में यहाँ पे जो नाम लिखने का ऑप्शन में स्पेशल कैरेक्टर को ऐड किया गया है, यहाँ पे अब आप लोग नाम में स्पेशल कैरेक्टर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि स्पेशल कैरेक्टर जो होता है डॉट करके अगर किसी किसी के नाम के आगे डॉट लगा हुआ है तो उसको भी आप लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। देख सकते हैं हमने यहाँ पे डॉट लगा के एक नाम ऐड कर दिया है तो यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो इस प्रकार की जो प्रॉब्लम थी वो अब आप लोगों को यहाँ पे वो प्रॉब्लम नहीं होगी। डॉट भी अगर किसी के आधार कार्ड में डॉट देखने को मिल जाता है तो आप लोग डॉट लगा के उसका आधार वेरीफाई कर लीजिएगा। तो इस प्रकार से थी 16.2 की नई अपडेट की जानकारी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने anganwadi के जो भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं उस ग्रुप में शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। अगर आप लोगों को पोषण ट्रैकर ऐप में कोई प्रॉब्लम चल रही हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।